सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पे देख रहे हो जो लोन लिमिट हमें मिला है, पाँच हज़ार रुपये का लोन लिमिट मिला है। और यहाँ पे देखोगे only with three step you can get credit. अब ये पैसा जो मुझे रिसीव हुआ है वो भी मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखा देता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देखोगे नौ मिनट पहले ही ये पैसा मुझे रिसीव हो चुका है। और यहाँ पे देखोगे पाँच हज़ार का हमें लिमिट मिला था और यहाँ पे आप लोग देख पाओगे अभी जैसा कि मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे अड़तालीस सौ पच्चीस रुपये यहाँ पे बैलेंस क्रेडिट हुआ है। और अभी आप लोग टाइम देख सकते हो और डेट भी चाहो तो देख सकते हो। अभी कुछ देर पहले ही ये पैसा मुझे रिसीव हुआ है, जैसे कि 10 मिनट पहले। यहाँ पे लोन अप्लाई मैंने पहले ही किया था, लेकिन रिसीव होने में यहाँ चार घंटा का टाइम लगा। चार घंटे में ये पैसा मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो चुका है। तो अगर आप लोग भी पाँच हज़ार रुपये तक का लोन अप्लीकेशन ढूंढ रहे हो तो इस वीडियो को लास्ट तक आप लोगों को देखना है, क्योंकि इस वीडियो में जो एप्लीकेशन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, यहाँ से आप लोग 100 परसेंट अप्रूवल ले पाओगे। और यहाँ पे जो भी बैलेंस आपको यहाँ पे अप्रूव होता है उसको बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र भी कर पाओगे। अब हो सकता है आपका यहाँ पे दस हज़ार का भी यहाँ से लिमिट मिल जाए, लेकिन जो मुझे लिमिट यहाँ पे अप्रूव हुआ है पाँच हज़ार हुआ है और ज़्यादातर लोगों को यहाँ पे पाँच हज़ार ही इस एप्लीकेशन से लोन मिलता है। तो चलिए जानते हैं कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे हमें अप्लाई करना है, क्या प्रोसेस रहेगा, साथ ही साथ यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्या है ये जानेंगे। अगर आप लोग स्टूडेंट हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो कैसे इसको अप्लाई करना है। सैलरीड वालों को अभी यहाँ पे सारा कुछ लाइव दिखाने वाला हूँ, तो आप लोगों को वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट और सारा प्रोसेस यहाँ लाइव देखते हैं। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बगल में बेल आइकन दिख रहा होगा, इस पर टैप करके इसको भी ऑल पे सेट कर लीजिएगा। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले वॉच कर पाओगे। अब इतना करने के बाद आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा, लेकिन उससे पहले कुछ बातें हैं जो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। जो लोन एप्लीकेशन होने वाला है इसको आपको लास्ट तक वॉच करना होगा, जिससे कि आप लोग आसानी से लोन ले पाओ। अब यहाँ पे कोई भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है, ना ही कोई गलती करोगे। तो सारा स्टेप आप लोग फॉलो करोगे, आप लोगों को 100% अप्रूवल मिल जाएगा। तो चलिए जल्दी से हम लोग एप्लीकेशन को कर लेते हैं इंस्टॉल और जानते हैं आगे का प्रोसेस। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पे ऐप देख सकते हो, 3.2 का रेटिंग है, सत्ताईस एमबी का ये एप्लीकेशन है। और यहाँ पे देखोगे 5 मिलियन से ज़्यादा इस एप्लीकेशन का डाउनलोड है और 3 से ज़्यादा का इसका रेट है। अभी सबसे पहले तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा। अब यहाँ देखोगे तो अबाउट में आ जाता है instant personal loan up to five lakhs in just twenty four hours. अगर आपका अमाउंट ज़्यादा बड़ा रहेगा, अगर आप लोग पाँच लाख तक लेते हो तो आपको इस एप्लीकेशन से 24 घंटे का टाइम लग सकता है, लेकिन अगर आपका अमाउंट मेरी तरह से छोटा है तो आप लोगों को ईजिली मिल जाता है और आसानी से ये चार घंटे के अंदर ही पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ से एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। अब जब तक हमारा एप्लीकेशन होता है इंस्टॉल, हम लोग कर लेंगे वेट। जैसे ही इंस्टॉल होगा एप्लीकेशन, हम लोग आगे का प्रोसेस यहाँ पे लाइव करने वाले हैं।
तो यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। अब सबसे पहले हम लोग इसको करेंगे ओपन। अब जैसे ही ओपन करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे क्विक लोन मेड इजी। अब यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ रहा है, स्किप का ऑप्शन देख रहे हो। अब इसको स्लाइड करोगे सेमलेस एंड स्पीडी फाइनेंस आ जाएगा। और यहाँ देखेंगे unbeatable loan offers with with affordable EMI। अब यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे, एरो पे टैप करेंगे, कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, क्विक लोन मेड इजी। अब यहाँ से ट्राई एपीआर कैलकुलेशन का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ नीचे लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे देखोगे तो आपको login with Facebook and Google का ऑप्शन आ जाएगा। तो गूगल से आपको लॉगिन कर लेना है। फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपने जीमेल यहाँ पे डाल रखा होगा सारा आपको शो कर देगा, उन्हीं में से किसी एक को आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे ही सिलेक्ट करेंगे एक नया पेज लोडिंग लेगा। अब परमिशन आपसे मांगेगा, परमिशन रिक्वायर्ड जो यहाँ रहने वाला है, फ़ोन का परमिशन, एसएमएस का परमिशन ही लिया जाएगा। अब यहाँ से privacy and policy, terms and condition को आपको एक्सेप्ट करना होगा। उसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे टैप कर देना। अब जैसे ही टैप करोगे अलाउ कर देना है। अब अलाउ करेंगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ लैंडिंग लैंडिंग पार्टनर जो है वो देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ से यहाँ से जो एक्सेप्ट कर लेना है सबसे पहले तो, और यहाँ से प्रोसेड वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। अब यहाँ से अलाउ करोगे, अलाउ करोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे enter mobile number, enter your PAN number का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ से आपसे पूछा जाएगा सेल्फ एम्प्लॉयड हो या सैलरीड पर्सन हो, तो अगर आप लोग स्टूडेंट भी हो तब भी आपको यहाँ सेल्फ एम्प्लॉयड ही सिलेक्ट करना है। अब यहाँ से आपको मोबाइल नंबर डाल देना है, तो जो भी आपका मोबाइल नंबर रहेगा वो यहाँ से डाल देना। अब मोबाइल नंबर डालने के बाद कुछ इस तरीके से आपको पास एक ओटीपी आएगा, तो थोड़ा सा वेट करेंगे, ये ऑटोमेटिक खुद से ये वेरीफाई कर लेगा। अब यहाँ पे देख रहे हो वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ से टिक कर लेना होगा, टर्म्स एंड कंडीशन दोनों एक्सेप्ट कर लेना है और यहाँ से पैन कार्ड डाल के यहाँ से प्रोवाइड पैन वाले ऑप्शन पे कर देना होगा टैप। तो यहाँ से सारा डिटेल मैंने डाल दिया है, जैसे कि मोबाइल नंबर हो गया, पैन डिटेल, और यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से आपको terms and condition, privacy and policy और सी के वाई सी यहाँ आपको पोर्टल को एक्सेप्ट करना होगा। अब यहाँ से सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे, सबमिट एंड कंटिन्यू पे आप जैसे ही टैप करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डाल देना है, तो आपका जो भी फर्स्ट नेम रहेगा वो यहाँ से डालोगे। उसके बाद आपका लास्ट नेम यहाँ पे डाल देना है, जो भी आपका रहेगा वो सिलेक्ट कर लेना। मेल फीमेल आप लोग यहाँ से सिलेक्ट करोगे। अब यहाँ से आपको पिन कोड सिलेक्ट कर लेना है, सिटी सिलेक्ट करना होगा, कंपनी नेम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो अगर सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो आपके आसपास का जो भी शॉप हो या जो भी हो उसका नाम आप लोग डाल सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे अपने चैनल का ही नाम डाल दे रहा हूँ। अब यहाँ से बिजनेस कब से स्टार्ट किए हो ये डाल देना है, तो जब से स्टार्ट है आपका वो डालोगे। अब यहाँ से सबसे पहले तो हम लोग इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। तो जब से आपका स्टार्ट है तब से डाल सकते हो, कोई दिक्कत होगा नहीं। आप लोग चाहो तो इसको आगे पीछे भी करोगे, कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ से सबसे पहले हम लोग ट्वेंटी ढूंढ रहे हैं, अब यहाँ से ओके कर देंगे। अब यहाँ से टाइप ऑफ बिजनेस पूछा जाएगा, तो यहाँ से लिमिटेड, वन पर्सन कंपनी और यहाँ प्रॉपर्टीशिप, पार्टनरशिप, प्राइवेट लिमिटेड। अब यहाँ से आपको सेकंड ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ से सिलेक्ट करेंगे हु रन्स बिजनेस, इस पर टैप करेंगे और सेल्फ वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब यहाँ से फाइनेंशियल आपका डिटेल, एनुअल रेवेन्यू पूछा जाएगा, कैश सिलेक्ट करना है। कैश सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे देखोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ रहा है, sorry we are serving customer with online mode only. Okay, online कर लेते हैं। अब देखो अमाउंट कम लेना है तो दिक्कत नहीं होगा, लेकिन वहीं अगर आपको ज़्यादा अमाउंट का लोन लेना है और ये सब आप लोग नहीं प्रूव कर पाओगे तो यहाँ पे आपका लोन दिक्कत हो सकता है। अब यहाँ से इंडस्ट्री टाइप, इस पर टाइप करेंगे, एग्रीकल्चर हो जाएगा। काफ़ी सारा ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। अदर सर्विस आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो या फिर आप लोगों को जो भी यहाँ पे सही लग रहा है वो आप लोग सिलेक्ट कर लेना। तो अदर सर्विस एक्टिविटी हम लोग सिलेक्ट कर ले रहे हैं। अब यहाँ सब इंडस्ट्री टाइप आ रहा है, इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ से देखेंगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। तो अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोगों को इसको एग्रीकल्चर कर देना है, कोई दिक्कत होगा नहीं। अब आपको यहाँ से एनुअल रेवेन्यू पूछा जाएगा, तो यहाँ पे चार लाख में कर दे रहा हूँ। आप लोग चाहो तो इसको ज़्यादा कम कर सकते हो, तीन लाख तक भी करोगे तो आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा। अब यहाँ से देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आ चुका है। अब यहाँ से सारा डिटेल हमें डाल देना होगा जो कि हमने नहीं डाला है, जैसे date of birth, pin code और सिटी डाल के हम लोग यहाँ से नेक्स्ट कर लेंगे। अब सारा डिटेल डालने के बाद यहाँ से आप लोग देखोगे सबमिट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन रहेगा, इस पर टैप कर देना है। अब यहाँ से हमने लॉगिन कर लिया, केवाईसी डिटेल डाल दिया। अब आपको बैंक डिटेल यहाँ पे डाल देना होगा। जो भी बैंक डिटेल आप लोग डालोगे उसी पे आपका पैसा आने वाला है। अब यहाँ से आपको लोन ऑफर मिल जाएगा तीस मिनट के अंदर। जैसे ही आप लोग केवाईसी कर लोगे, केवाईसी करने के लिए आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड को डिजी लॉकर से वेरीफाई करेगा। अब लोन ऑफर मिलने के बाद उसको इंस्टेंट ही डिसबर्सल कर पाओगे। तो अब हम लोग जान लेते हैं कौन सा अप्लीकेशन है। उससे पहले आप लोग देख लो, बस इतना ही है जहाँ से कि आप लोग ये सब प्रोसेस करोगे और आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा। तो अभी हम लोग आ जाते हैं बैक और आ जाते हैं यहाँ से प्ले स्टोर में जो एप्लीकेशन है वो देख लेते हैं। तो यहाँ से जो हमारा एप्लीकेशन है देख सकते हो, क्विक instant loan करके एप्लीकेशन है और यहाँ से आप लोग आसानी से लोन अप्लाई कर सकते हो और यहाँ से आपको लोन प्रोवाइड भी करवा दिया जाएगा।